हेलो दोस्तो टेक्नलोजी और मसीन्स की दुनिया में आप सभी का स्वाधत है दोस्तो आज मैं आपके लिए 5 सानदार अमेजिन मसीन्स लेकर आया हूँ जिन्हें आपको एक बार जरूर देखना चाहिए तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो यह एक एडवांस और कमाल की मसीन है जो बड़े-बड़े मसीनों में लगने वाले मोटे-मोटे लोहे के स्प्रिंग बनाने का काम करती है इन बड़े स्प्रिंग्स को बनाने के लिए सबसे पहले लोहे को उच टेंपरेचर पर गर्म किया जाता है ताकि वह नर्म होकर अकार में ढलने लायक बन जाए फिर उस गर्म लोहे को इस मसीन में डाला जाता है जहां यह मसीन इस राट को अपने मजबूत पेलनकार रोलर से गोल-गोल घुमा कर स्प्रिंग में बदलते जाता है यह मसीन इतनी सफाई से यह काम करता है जिसका कोई जवाब नहीं नमबर टू, क्विक ट्रिम दोस्तो यह पेलों की कटाई और छटाई में इस्तमाल होने वाली एक मौटन मसीन है जो बड़ी सफाई से और बड़ी तेजी से अपना काम करने में माहिर है इस मसीन में 306 डिग्री पर घुमने वाला एक सक्तिसाली कटर लगा होता है जो की 3000 राउंट पर मिनट की दर से घुमता है यह मजबूत कटर मसीन के हाइडरलिक आम से जुड़ा होता है और यह मसीन 50 फिट तक उची पेलों की कटाई और छटाई अराम से कर सकता है दोस्तो आपको पताई होगा कि अगर किसी जगह पर पाइपलाइन बिचाना हो तो वहां की मिट्टी की खुदाई करके पाइपलाइन बिचाना कितना ज़्यादा मेहनत का और समय लेने वाला काम होता है लेकिन इसकी तुला में यह मसीन उसी काम को अकेले और बड़ी तेजी से करती है इस मसीन में गोल घूमता हुआ मजबूत लोहे का काटेदार कटर लगा होता है जिससे यह मसीन अंडर ग्राउंड पाइपलाइन बिचाने के लिए एक गहरी नाली बनाते जाती है और मसीन के साइड में लगे लिप्ट की मदद से मिट्टी को भी नाली से निकाल कर साइड में इखटा भी करते जाती है नमबर पोर सी बीन दोस्तो यह एक प्रकार का पावरफुल फंप मसीन है जिसे खास नदियों, नालों और समुद्दों से कचरा साप करने के लिए डिजाइन किया गया है यह मसीन आटोमेटिक मोट पर अपना काम करता है इस मसीन को यूज करने के लिए सबसे पहले इसे पानी के अंदर डाल देते हैं उसके बाद यह मसीन पानी से वेस्ट मटेरियल जैसे कचरा, कैमिकल और ओइल को अपने टैंक में खीचने लग जाता है और पानी को असुध होने से बचाते रहता है नमबर फाइट, नेरेको लिफ्ट दोस्तो यह एक मॉडरन और फ्यूचरिस्टिक लिफ्ट है जिसे कई मंजिलों वाले बिल्डिंग्स में लिफ्ट खराब होने की स्थिती में बचने के लिए डिजाइन किया गया है क्योंकि इस लिफ्ट की मदस्ते कोई भी वेक्ती किसी भी एमर्जन्सी सिच्वेशन में बिल्डिंग से नीचे उतर सकता है इस लिप्ट को बड़ी असानी से बिल्डिंग के किसी भी साइड में लगा सकते हैं क्योंकि या सिर्फ एक इनसान जितना ही स्पेस कवर करता है या लिप्ट एलुमिनियम के पाइप के साहरे लगाई जाती है और इस लिप्ट को बिना इलेक्सिकी के भी यूज कर सकते हैं बस इसका इस्तमाल करने के लिए इस पर चड़कर दिये गए ब्रेक को रिलीज करना होता है तो दोस्तों आज की विडियों बस इतना ही